तो आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे हों कि मेरे नाम सिध्धान तक नहीं हो तरी steady glows पर आपका बहुत बहुत बसवागत है दोस्तों ये lecture की मुझे बहुत request आई है, बहुत ज़ादा request आई है करण के बारे में बताओ, तो अब मैं काम करूँगा, मैं गीता पर लेचर लही रहा हूँ साती सात मैं stories और योद्धाओं के बारे में भी बताना शरू करूँगा तो सूर्य पुत्र करण की अगर बात करें, तो महाभारत के सबसे favorite character है आप दोस्तों, अगर सौ लोगों से पूछेंगे, तो सौ में से असी लोगों बोलेंगे कि उनका favorite character करण है, including mine, क्योंकि करण की कहानी ही ऐसी है उनकी कहानी, उनका character इस तरीके का है, कि करण से आप हमेशा प्यार करेंगे करण एक ऐसे योद्धा थे, जिनको हराना लगभग लगभग ना मुम्किन था महाभारत में बहुत मुश्किल हुई थी, अर्जुन के ओपर भारी पड़ गए थे, भीमो को हराया और दान वीर करण की कहानिया तो बहुत ही ज़्यादा famous है दान की कहानिया मरते मरते भी कृष्ण को दान दे दिया इन्होंने अपना कवच और कुंडल दान में दे दिया ऐसे थे करण, सबसे पहले धर्म, उसके बात कुछ आएगा लेकिन करण जो है, वो कौरवो की तरफ से लड़ रहे थे अब ये बड़ा, क्या कहता है, बड़ी tragedy है कौरवो की तरफ से करण लड़ रहे थे थे, पांडवो के भाई, करण की कहानी जानेंगे देखे, करण की कहानी बहुत बड़ी है, बहुत बहुत इतने twist and turns है, तो हम एक overview लेंगे करण की बहुत सारी untold stories देखेंगे, जो आपको शायद नहीं पता होंगी तो चलिए, आगे बढ़ते हैं चैनल को subscribe करो, दोस्तों आपको पते हैं, study glows में everything you will find हम हर एक चीज कवर करते हैं, religious से लेकर UPSC तक और सब कुछ यहां पे cover होता है, धीमेदी में और भी subjects cover होंगे तो आप चैनल को subscribe करें ताकि आपको notification मिलती रहे, मेरे खेल में एक second लगेगा, तो यार इतना तो आप करी सकते हो, इंस्टा पे मुझे follow करो आप मुझे सवाल पूछ सकते हो, और यह मेरा telegram channel है देखिए, एक और channel चल रहा है बड़ उसको मैं नहीं चला रहा हूँ, उसमें कुछ साड़े 15,000 करीब subscriber है, साड़े 15,000-16,000, आप वो मत join करिएगा मुझे सच कोई problem नहीं है, लेकिन मुझे नहीं पता वहाँ पे क्या डाला जाता है तो मेरा original channel है, जिसमें लगबख 13,000 के करीब subscriber है, तो आप यहीं join करिएगा यहाँ पे आपको PDF मिल जाएगी, जब तक हमारी website ready नहीं होती है तो कर्ण के बारे में बात करते हैं, कर्ण को वासू सेन, अंग राज, अंग जो आज का बंगाल बिहार है राधे भी बोला जाता है, देखें महाभारत की बात करें हिंदुईजम में चार युग हैं, सबसे पहले आता सत युग, फिर आता है द्वापर जाब, रामायन लिखी गई फिर तेरेता महाभारत लिखी गई, मैं गीता के लेच्चस ले रहा हूँ आई होप आपने सुने होंगे, प्लेलिस्ट बनी हुई है, तीन अध्या खतम हो चुके हैं, जरूर सुनिएगा और फिर कल्युग जो अभी चल रहा है, तो महाभारत जो है, वो द्वापर युग, अदे चाचा, द्वापर तो मैं भूली गया द्वापर युग में महाभारत, पहले आता है सत्यूग फिर तिरेता युग, फिर द्वापर युग, फिर कल्यूग, महाभारत द्वापर युग में लिखी गई थी, जब धर्मके दो ही पैर बचे थे, तो महाभारत एक ऐसा महाकाव है जिसमें ये दुनिया का सबसे बड़ा महा कावर जिसमें आपको सब कुछ मिल जाएगा आप अपनी जिंदगी खोज सकते हैं तो महा भारत में भगवान कृष्ण है महा भारत में अर्जुन है और महा भारत में कर्ण भी है सारे भगवान महा भारत में हनुमान भी है महा भारत में विश्नू भी है महा भारत में शिव भी है तो पूरा हिंदुईजन जो है महा भारत पे आके confine हो जाता हलागि बहुत सारे scriptures है अब दोस्तो अगर हम करण की बात करते है तो कर्ण महा भारत के महा नायक थे वैसे तो कर्ण महा भारत का नायक अर्जुन है और अर्जुन में हीरो है लेकिन कर्ण जो है वो भी में हीरो थे लेकिन अर्जुन पर जादा फोकस किया जाता है अब दोस्तो कर्ण की बात करें तो ये सूर पुत्र थे लेकिन ये सूत पुत्र बनके रह गए कहानी हम देखते हैं करण का जनम कैसे हुआ कब हुआ देखिए आपको पता ही है कि यादव डाइनस्टी के जो राजा था है शूरसेन उनकी बहुत ही खुब्सूरत बेटी थी जिनका नाम था प्रिथा बाद में वो कुंती बनी हम कुंती की ही बात कर रही है तो दुर्वासा जो है दुर्वासा रिशी बहुत महान रिशी दुर्वासा वो एक बार आए यहाँ पे रुके और खातिरदारी से बहुत ज़्यदा प्रभावित हो गए अब सुर्ष सेन ने ये बोला कुंती से की देखो दुर्वासा आए हैं और वो उनकी हॉस्पेटालिटी तुमको देखनी है यह सुनिश्चित करना है कि यह बहुत अच्छे से रहे कुंती बड़े खुश कुंती ने दुर्वासा का बहुत अच्छे से खयाल रखा और दुर्वासा बड़े खुश हो गए तो दुर्वासा जब जा रहे थे वो इतने खुश थे कुंती से कि उन्होंने बोला कि मैं तुमको एक सिद्ध मंत्र देता हूँ एक तरीके से वर्दान दे दिया इस सिद्ध मंत्र का उचानड करके तुमको जो चाहिए किस कंटेक्स्ट में बच्चों के कंटेक्स्ट में जिस भगवान से जो बेटा चाहिए तुमको मिल जाएगा कुंती बहुत खुश लेकिन उस समय कुंती जो है वो टीनेज में थी अब हुआ क्या कि एक दिन उन्होंने सोचा कि देखते हैं ये सिद्ध मंत्र काम करता है कि नहीं सूरा जुगा कुंती ने ये सिद्ध मंत्र पढ़ दिया तो सूरज का जब उदै हुआ सूर भगवान सूर साक्षाद जो है वो कुंती के सामने प्रकट हो गए बरदान दे दिया और जनम होता है करंड का यहां से करंड की स्टोरी शुरू होती है लेकिन करंड का जब जनम हुआ दोस्तों तो वो कवच और कुंडल के साथ पैदा हुए था सूर पुत्र सूर देखे ऐस्ट्रोलोजी में भी सबसे बड़ा प्लानेट सूर होता है आपके हाथ में भी सूर की रेका होती है ना है कि नहीं तो सूर बड़ा इंपॉर्टेंट है तो भाई सूर पुत्र थे करंड सूर जैसा तेज था लेकिन कुंती उस समय शादी उनके नहीं होई थी अविवाहित थी कुंती को लगा मैं तो शरम के मारे मर जाओंगी जब लोगों को पता ये चलेगा समाद में ये फैलेगा कि मेरा बेटा हो गया है और मैं अविवाहित हूँ तो कुंती ने अपने कलेजे पे पत्थर रखे करंड को करंड को अलविदा कह दिया उन्होंने टोकरी में रखा करंड को और छोड़ दिया नदी में बहा दिया और करंड जो हैं ये देख सकते हैं आप अश्व नदी जो महल के बगल में नदी थी अश्व नदी वहां पे बहा दिया करण बहुत ही छोटे कावच और कुंडल था उनके पास बच्पन से ही मतलब बच्पन में ही यहां से इनका स्ट्रगल शुरू हो गया कुंती को समझ में नहीं आया बहुत दुख था कि मुझे अपने बच्चे को अलविदा कहना होगा लेकिन उनके पास कोई चार से और उसके बाद युदिष्ठिर, भीम, अर्जुन, सहदेव, नकुल यह सारे बच्चे हुए कुंती को इस सिध्ध मंत्र से के द्वारा अब दोस्तों करण सबसे पहले पैदा हुए थे तो करण पांडवों में सबसे बड़े हुए ना तो करण को टेक्निकली पांडव के साथ मिलके लड़ना चाहिए था लेकिन ऐसा हुआ नहीं करण कोरवों के साथ लड़े और आखरी तक करण को यह नहीं पता था कि पांडव उनके भाई है और कुंती उनकी माता है जब महा भारत में करण युद्ध में कूदे तब यह पताच लगा करण को कुंती ने लग मगाए एक प्राण जाये पर वचन ना जाये ऐसा था करण का कुछ क्यारक्टर तो यह unwanted child था कुंती का छोड़ दिया उन्होंने अब बास्केट जो है ऐसे बहती गई बहती गई यमुना नदी फिर उसके बाद गंगा नदी में पहुँची फिर अंग किंडम में गई और उसके बाद करण को एडॉप्ट किया सूतों के परिवार में सूत मतलब जो रथ बनाते हैं रथ चलाते हैं शैरी ओटियर अब राधा और अधीरत नंदन ने इनको पाला बास्केट बहते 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 राधा के पास गई तभी दोस्तों आप कुंती प पुत्रों सुनेंगे हमेशा क्योंकि करण को राधा ने पाला था अब देखिए आपके रूंग्टे खड़े हो जाने चाहिए भगवान सूर के पुत्र थे करण ये कितनी बड़ी सीख है और ये कहां पले ये सूतों के यहां पले आप आपको लग रहा है कि इस पर बड़ देखा जाता था यहां पर ज़िए बहुत बड़ी बात है तो राधा और अधिरत नंदन ने पाला अब दोस्तों था तो इनमें शत्री का खून, है कि नहीं, था तो इनमें शत्री का खून, करण बड़े हुए और बहुत बड़े वारियर बने, शुरुवात में ही इन्होंने अपनी वारियर स्किल्स जो को जो है वो दिखाना शुरू कर दिया था अब दोस्तों जब यह बड़े हुए जब देखिए एक तरफ है पांडव, पांडवों को सारे सुख मिले, हालाकि यह बात अला कि बार बार उनको कौरव से चुनावती बिलती रहे, लेकिन वो सोने का चम्मच लेके तो पैदा हुए थे, पांडवों को तो सारे सुख मिले बाई, पांडवों को सबसे सर्वश्रेष्ट गुरु मिले, दोलड़ा चार ने, दोलड़ा चार के पास जो है, वो पांडवों ने स्क्षा ली, कोरवों ने भी स्क्षा ली, और दोलड़ा चार ने पहले ही वादा कर दिया था अर्जुन से कि मैं तुम ही कोई सर्वच्रेष्ट धनुर्धर बनाऊंगा महा भारत एक ऐसी कहानी है एक थोड़ी अन्याय की भी कहानी लगती है एक लब के साथ अन्याय हुआ है कर्ण के साथ अन्याय हुआ है कि नहीं ऐसा लगता है और यह बहुत कुछ आपको सिखाती भी है लेकिन कर्ण कभी भी इससे पीछे नहीं डटे पीछे नहीं हटे तो जहां द्रुणाचार ने सारे कौरवों को पांडवों को शिक्षा दे रहे थे कर्ण भी उनके पास पहुँचे द्रुणाचार के पास कि तुम तो सूत पुत्र हो हम शत्री को शिक्षा देते हैं सूत पुत्रों को शिक्षा नहीं देते हैं बलकि कर्ण वह सुपर्ब काफी एफिशेंट है लेकिन कर्ण को मना कर दिया कि तुम शिक्षा लेने के लायक नहीं हो ठीक है तो दोस्तों जब मना कर दिया तो कर्ण कहा जाते देखिए जो अधिरत थे वो ध्रत्राष्ट के सार्थी थे ये भी आपको याद रखना है और एक शूद्र थे तो करंड को उन्हों नहीं पाला था और बड़ी दिक्कत थी प्रॉब्लम बहुत जादा थी लेकिन करंड से बहुत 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 जादा इस्पेशली करंड को अपनी आखों से बिल्कुल ओझल नहीं देनी होने देती थी करंड की किस्मत अलग थी करंड एक बॉर्ण वारियर थे और उनकी किस्मत ही थी कि वह वारियर बनेगे लेकिन उनके पिताची आखरी तक समझाते रहे कि बेटा मच जाओ प्लीज मच जाओ वहां पे जो तुम्हारा रास्ता है, तुमको अंत में, मतलब फिर सही नहीं होगा, तुम्हारा अंत सही होगा, हम यह सब देख नहीं सकते, लव, रिस्पेक्ट, एफेक्शन, सब मिला करण को, जो कुंती नहीं दे पाई उनको, और करण भी राधे से बहुत बहुत ज़्यादा प्यार करते थे, दुरुणाचार ने स्कूल इस्टैबलिश किया, लेकिन दुरुणाचार उस समय सबसे महान गुरु थे, उन्होंने ब यहां पढ़ने आ गए हो, तुम जाओ यहां से, फिर करण गए सबसे महान गुरु के पास, योधा वारियर, अवतार, परशुराम, और परशुराम से शिक्षाली, वही परशुराम जिन्होंने दुरुणाचार को सिखाया था, वही परशुराम जिन्होंने भीश्म पिता को शिक्षा दी थी, करण ने उनसे शिक्षा लिए, परशुराम जो सबसे महान अवतार थे वही वह तो, लेकिन परशुराम ब्रामपन थे, और वो सिर्फ ब्रामपन और वह भी शत्रीयों को सिकाते थे, करण के अब दुविधा दी मन में किरण को पता था कि ऐसे तो मिलने से रही। आप देखिए हिंदों में गुरुओं की बहुत बड़ी एक पोजिशन होती है तो कर्ण ने सोचा कि मुझे या तो शत्री या तो ब्राह्मण बनके जाना पड़ेगा। तो कर्ण परशुराम के पास कर्ण ऐसे ही गए कर्ण ने परशुराम को नहीं बताया कि वो सूट पुतरया शूद्र हैं। परिशु राम ने कर्ण को शिक्षा दी, सारे अस्त्र शस्त्र के शिक्षा दी, भाई यहां पे दुरियोधन कहा रहा हूं, sorry, दुरोणा चार तक परिशु राम से सीख्या गए थे, तो अब शिक्षा का स्तर समझ सकते हैं, इसलिए तो कर्ण को हराना लगभग लगभग मना मुंकिन था, कर्ण ने लगभग सब को ही हरा दिया था, और भगवान कृष्ण ने भी यह मान लिया था, जब अर्जुन बहुत बखान कर रहे थे कि मैंने तो कर्ण को हरा दिया, तब भगवान कृष्ण ने बोला था कि बेटा कर्ण को तुमने नहीं हराया, कर्ण को हाला तो ने हराया है वरना कर्ण को हराना लगबग लगबग अभी वह story में आपको बताऊंगा सारी stories हैं मतलब जितने ही सारी तो नहीं बहुत ही जाधा हैं थीक है हजार से भी जाधा stories होंगी लेकिन कुछ जो बहुत जानी-मानी है जो शैद आपने सुनी भी नहों तो एक बर क्या हुआ, जब कर्ण सारी शिक्षा में निपोड हो गए, कर्ण को सब कुछ पता चल गया, यहाँ पर परशु राम ने बता दिया, तो एक दोपहर परशु राम सो रहे थे, मतलब परशु राम को नीद आई बहुत, तो कर्ण ने बोला कि आप मेरी गोद में सो जाओ, मेरी गोद को तक्या समझ के अपना सिर जुका लो और आप सो जाओ, तो कर्ण ने जो है, मतलब परशु राम उन्होंने यही किया, और कर्ण ने परशु राम को अपनी गोद में सो ला दिया, जब परशु राम सो रहे थे तो एक कीड़ा आया और कर्ण को काटा, कर्ण की जांगों पे काटा, बहुत तेज काटा था कर्ण को बहुत दर्ध हुआ लेकिन उनको पता था अगर वो पैर हिलाते तो परशु राम की नीद तूट जाती और मैं यह नहीं कर सकता, कुछ भी हो मेरी गुरु की नीद, गुरु को आराम करना है तो वो आराम करेंगे तो जब परशु राम उठे और उन्होंने देखा कर्ण के बहुत ज़्यादा खून बह रहा है, तब परशु राम को इस समझ में आ गया कि इतना साहस, इतना धैर सिर्फ या तो शत्री में होता है या ब्राह्मन में होता है, तुम कौन हो कर्ण और कर्ण ने फिर सच बता कि जो तुमने सीखा सबसे ज़ादा जरूरत होगी उसी वक्त तुम विद्या को भूल जाओगे और ये श्राप जो था वो कर्ण के साथ रह गया, कर्ण ने श्राप को एकसेप्ट के लेकिन बाद में परशु राम कभी कभी गुस्से में इनसान बोल जाता है, या तो भग अगर खरे उतर जाते, तो शायद कर्ण को वो ऐसे भी मतलब ले लेते, अलाओ कर देते कि ठीक है मैं तुमको शिक्षा दूँगा, लेकिन कर्ण ने उनको सच्चाई नहीं बताई, इसलिए परशुरा मौड जादा गुस्से में आ गए, कि तुमने जूट बोलके शिक्ष और शिराप दे दिया था, कर्ण ने परशुराम के आश्राम को छोड़ दिया, तो कर्ण जब गए है, देखे एक तरफ कर्ण की शिक्षा पूरी होगी और एक तरफ पांड़गों की शिक्षा पूरी होगी, तो गुरु दोड ने बहुत बड़ा टूर्णामेंट की, यहां पे कुशलता दिखाएंगे, तो उसमें सब आये, कौरव कौरव आये, दुर्योधन आया, उसके बाद नकूल सहदेव आये, फिर भीम आये, युदिश्टिर आये, युदिश्टिर सबसे बड़े थे, और आखरी में अर्जुन आये, अब जब अर्जुन आये, जो क अब ही कर्ण आते हैं टूर्णामेंट में, और जैसे ही कर्ण टूर्णामेंट में आये, और उन्होंने अर्जुन को चैलेंज किया, कि तुम मुझे हरा के दिखादो, तभी कृपाचार ने बोला, कि कर्ण नहीं लड़ सकता, क्यूंकि कर्ण सूत पुत्र है, शत्री नही हैं, तो तुमको इस सभा में आने का कोई अधिकारी नहीं है, पहली बात तो ये, कर्ण का मूट खराब हो गया, कर्ण ने बहुत खड़ी-खोटी सुनाई, कट शॉट कर रहो दोस्तों, बहुत लंबा संबाद है, आप एक समझे कि यहां पर एक अध्याय बहुत लंबा है तो कर्ण ने खड़ी-खोटी सुनाई, कि मेरी क्या गलती है इसमें, अगर मेरा जनम जो है, वो एज़ा शूद्र हुआ है, और एक कंडिशन ये भी थी, कि अगर तुमारा कोई क्लान और किंग्डम है, तो भी तुम इस टूर्णामेंट पे भाग ले सकते हैं, लेकिन कर् सरदल ने बोला कि कायन, क्योंकि दुर्णि ये भाब गया था, कि कर्ण जो है, वो बहत मुत्रुप का एक चाश साबित होगा, और दुर्णि जो है, वो अर्जून से चरता था, भी म से चरता था, तो तुरंथ कर्ण के पास गया, और उसको अंग राजगोशित कर दिया, अब जब करण को अंग का प्रदेश दुर्योदा ने दे दिया तो करण टूर्णामेंट में उतर गया और अरजुन की नाक में दम कर दिया आप समझ लीजे इधर करण इधर अरजुन दोनों ही युद्ध कर रहे थे और जब करण की कोशलता को देखा अरजुन का इतना बख अरजुन की बेज्जिती भी हो रही थी कि यार ये तो बड़ा खतरनाक मामला साबित हो गया लेकिन ना अरजुन हार रहे थे ना करण हार रहा थे उसके बाद इस युद्ध को यहीं रुका गया जब लगा कि दोनों ब्रहमास्त्र ना छोड़ देख दूसरे के उपर करण ने दुर्योधन का बहुत बहुत आभार प्रकट किया और करण ने दुर्योधन को बोला कि मैं जिन्दगी भर तुमसे लोयल रहूंगा ये मैं तुमसे वादा करता हूँ कभी भी तुमको धोका नहीं दूगा मेरा तुमसे वादा है ये और दुर्योधन देखिए दोस्तों ये दोस्त आपको बता है कि दुर्योधन सौ भाई मर गए थे दुर्योधन के तब भी नहीं रोया लेकिन जब करण मरा था तब दुर्योधन रोया था दुरियोधन ने करण पे इतना विश्वास यह दोस्ती वैसी नहीं कि दुरियोधन का मतलब था इसलिए दुरियोधन ने करण से दोस्ती की दुरियोधन का भी character इतना खराब नहीं जितना दिखाया जाता है आपको मैं ये भी बता दूँ हर एक का character कुछ बुरा है कुछ अच्छा है पांडव भी कुछ बुरे थे कुछ अच्छे थे मैंने बता ना पांडव दो नर्क में गए थे बलकि सारे कौर व स्वर्ग में थे उसका लेचर अवेलिबल है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूँगा तो दुर्योधन आखरी तक दोस्ती निवाई है कर्ण से बहुत अच्छे दोस्त रहे दोनों कर्ण और दुर्योधन इसी बीच आपको पते ही ये कर्ण बहुत अच्छे से रूल कर रहा था अंग प्रदेश में बहुत बढ़िया दान वीर था ना ये दानी था कर्ण और धीमे धीमे कर्ण बहुत ज़्यादा ताकतवर होते गए लेकिन कर्ण शकुनी को नहीं पसंद करता था और कर्ण इंडारेक्टली दुर्योधन को बोलता भी था कि शकुनी जो है वो सही नहीं है अब दोस्तों बात करते हैं हम स्वयमवर की करण भी स्वयमवर में गया था किसके द्रौपदी के द्रौपदी के स्वयमवर में करण भी गया था लेकिन दोस्तों किस्मत को कुछ औरी मन्जूर था और ऐसा भी बोला जाता है कुछ स्टोरीज में ये मिलेगा कि द्रौपदी कर्ण से प्यार भी करने लगी थी जब उन्हेंने कर्ण को देखा था लेकिन दोस्तों जब स्वयंबर शुरू हुआ कृष्ण भी थे अब कृष्ण के एंट्री हो गई थी अर्जुन के लाइफ में तो अब कृष्ण पल-पल अर्जुन को गाइड कर रहे थे और अर्जुन को ये वार्ण कर दिया था कि अगर कर्ण स्वयंबर में धनुषबाड का इस्तमाल करेगा तो यकीनन इसमें जीच जाएगा शर्त ये थी ना कि आपको मचली की आँख में निशाना लगाना है और वो भी कैसे नीचे जो है एक तस्तरी थी उसमें पानी था उसमें प्रतिवर्म बे दिखेगा और वहाँ से देखते हुए आपको मचली की आँख पे निशाना लगाना है तो कृष्ण को पता था कि कर ये कर लेगा अर्जुन को बोला ये कर सकता है तो वहें पे ही कृष्ण ने भी फिर अपनी चाल चल दी और उसके बाद करण के उपर ये आरोप लग गया भरी सभा में कि तुम सूत पुत्र हो और जब कुंती ये द्रौपदी को ये पता लगा कि करण सूत पुत्र है लेकिन देखें द्रौपदी मन ही मन अर्जुन को चाहती थी और द्रौपदी चाहती थी कि अर्जुनी जो है वो उनका पती बने तो जब ये पता चला करण एक सूत पुत्र है तो द्रौपदी ने भरी सभा में करण की बहुत बेज़ती की कर्ण ने कुछ नहीं बोला और वो चुपचाप वहाँ से चले गए और अर्जुन ने उस पूरे टूर्णामेंट को जीता और द्रापदी की अर्जुन से शादी हुई लेगिन फिर आपको कहानी पता है कि जब अर्जुन जो है वो द्रापदी को कुंती के पास लेके गए तो कुंती ने बोला कि जो भी लाए हो अर्जुन तुम वो पांचों में भाईयों में बाट लो तो इसलिए हम देखते हैं कि द्रौपदी की शादी पांडवों से हो गई पांच पांडव अब दोस्तों पांडवों ने अपना बहुत बड़ा सामराज्य बना लिया देखिए क्या हुआता न कि जमीन का बटवारा हो गया था ठीके यहाँ पे पांडवों को जमीन दे दी गई थी लेकिन वो जमीन मिलकुल बंजर थी तो पांडवों ने वहाँ पे भी बहुत बड़ा सामराज्य बना लिया और जब दुर्योधन आया उनके महल में तो इतना आलिशान था कि दुर्योधन आश्यर रिचकित रह गया तो दुर्योधन ने जब शकुनी को बताया तो शकुनी ने पूरा खेल रचा जिसको चौसर का खेल कहते हैं अब चौसर का खेल इस तरीके से था कि यहां पे पासो का जो कंट्रोल था वो शकुनी के पास था। अब चौसर एक तरीके का जुआ था जो कि पासो की मदद से खेला जाता था। एक तरफ पंडव थे, एक तरफ कॉरफ थे, कर्ण भी आया था। यह दोस्तों जो अध्याय ह बड़ा ही ये खलत है काइंड ने यहां जो किया वो बहुत गलत किया हर चीज हम सरहा नहीं सकते अब आप बोलेंगे कि काइंड की भी बेज़ती की थी अचा पहले मैं कहानी बता दू कहानी ये है कि जो युदिश्टिर थे वो एक एक चीज दाउं पे हार लगाते गए यु काइंड भी दुरौपदी को बहुत सारी चीजे बहुत उल्टा सीधा बोला करण ने जो कि acceptable नहीं था ओके ये सारी चीजे हुई अब उसके बाद दोस्तों हम ये देखते हैं कि वक्त आगे बढ़ता है अब पांडवों को वनवास होता है वनवास वो मतलब उनको काफी ल होता है कि अब तो युद्ध होगा महा भारत से पहले भी दोस्तों बहुत कुछ हुआ देखे जब ये चौसर का खेल हुआ तो भीम ने पर्सनली बोला था कि मैं दुर्योधन को खतम कर दूँगा और बहुत ही घलत शब्द इस्तमाल किये ते कर्ण ने दुरौपदी के ल उस किंग्डम को हरा दिया कामबोज, शक, कैकयास, अवंतियास, गांधारास, माद्रकास, सब कुछ, तंगानास, पंचालास, जितने भी किंग्डम्स हैं मिला लिया दुर्योधन ने अपनी आर्मी ने आर्मी में और उसका सबसे बड़ा रिजन था कर्ण फिर इंद्र, इंद्र किसके इंद्र जो हैं, देवों के देव, बोला जाता है किंग आफ दी गौट्स इंद्र, और अर्जुन के पिता जी भी थे, अब जब इंद्र को ये लगा, इंद्र बड़ा घमंड में थे कि अर्जुन मेरा बेटा दुनिया का सबसे बड़ा लेकिन सूरिपुत्र कर्ण उबर रहे थे, तो इंद्र को टेंशन हो गई, और इंद्र ने बोला कि आर ऐसे तो कर्ण को हराना नामुम्किन हो जाएगा, इस कवच और कुंडल की वज़े से कर्ण को और कोई नहीं मार सकता, तो इंद्र ने सोचा कि चलो कर्ण को थोड़ा आसा कमजोर किया जाए, कर्ण के पास गए, एक पूर ब्राम्भन, बहुती गरीब, देखे कर्ण दानवीर थे, मैं आपको कर्ण की दानवीर के कहानी बताता हूँ, एक बार क्या हुआ था कि कृष्ण जो है, वो अर्जुन के साथ कुछ वारतालाब कर रहे थे, कि स्टोर बली वदा दे थे, बली की स्टोरी, तो यहाँ पे जब सबसे बड़े दानवीर की बात आई, तो कृष्ण ने बोला कि कर्ण से बड़ा दानवीर कोई नहीं, कर्ण से बड़ा दानवीर आके कोई नहीं था दोस्तों, महादानी थे वो, कोई भी उनको कुछ भी कह देता थ कुछ बी एक बाद तो विष्णु स्वयम प्रकट हुए चलिए मैं बता न मुझे अली स्टोरी है अभी पहली वाली स्टोरी , सुनिये एक बाद विष्णु स्वयम प्रकट हुए और उन्होंने भी एक बूढ़े का वेश धर्या और वो दुर्योध्यन की पास गए उन्होंने दुरियोध्यन से बोला कि तुम मुझे अपनी जवानी दे दो तो दुरियोध्यन ने बोला मेरी जवानी तो मेरी बीवी की है मुझे अपनी वाइब से पूछना पड़ेगा जब आप उपनी वाइव से पूछे तो दुरियोध्यन को बोला नहीं नहीं, ऐसा तो नहीं हो सकता, आप अपनी जवानी तो नहीं दे सकते, तो दुरियोध्यन का नाम महाभारत में सबसे बड़ा है ठीक है आपको अर्जुन के haters मिल जाएंगे आपको महाभारत में सब के haters मिल जाएंगे लेकिन करण के कोई haters नहीं है तो यहां पर क्या हुआ था कि भगवान कृष्ण अर्जुन से बात कर रहे थे तो बात आई महादानी की, महाग्यानी की, तो भगवान कृष्ण ने बोला कि कर्ण सबसे बड़ा महादानी है, तो हम भोला रहे नहीं हमारे दुरियोदन धर्म गुरू है, वो हमेशा सच को फॉलो करते हैं, सच का पालन करते हैं, वो है महादानी, तो भगवान कृष्ण ने बोला चलो चंदन की लकडियां चाहिए, क्या आप देंगे? उस समय बहुत रात हो रही थी, पानी बहुत बरस रहा था, यो धिश्टिर ने बोला कि अरे यारब सूखी लकडियां कहां से लाएं, बहुत कोशिश की, लेकिन सूखी चंदन की लकडियां तो नामुम्किन है, इस बारिश शमा करें महराच, मैं आपको सूखी चंदन की लकडियां नहीं दे पाऊंगा, फिर उन्हें बोला ठीक है आप जब नहीं है तो वापस जा रहे तो कईन बोला रुको, कईन ने अपने महल के सारे दर्वाजे, जो भी चंदन से बने थे, अपना बिस्तर वो भी चंदन से ब तो युदिष्टिर के पास भी थे, लेकिन तब भी उसने ये नहीं किया, लेकिन कर्ण ने एक पल नहीं सोचा, एक और कहानी है दोस्तों, एक और सुन लीजेसे, ये तो सबसे बहुत कॉमन है, जब महाबारत खतम हो गई, और कर्ण जो है, यो युद्ध भूमी में नहीं आया था, तो क्या हुआ कि जब कृष्ण कर्ण के पास गए, मतलब जब बैटल खतम होगे, जब कर्ण का वद्ध कर दिया अर्जुन ने, तो कर्ण जो है, वो बैटल फील्ड में पड़े हुए थे, तो भगवान कृष्ण एक ब्राम्हन का वेजधारन करके कर्ण के पास गए, और भगवान कृष्ण ने उनसे बोला, कि मुझे सोने की चीज़ सही है कोई, तो कर्ण ने बोला, कि मेरे दात सोने के हैं, आप वो लीजिए, तो उन्हों ने बोला, भगवान कृष्ण ने बोला, कि मैं तुम्हारे दात नहीं निकालूँगा, मैं थोड़ी न तो ऐसे ही इंद्र पहुंचे करण के पास एक भिकारी का वेश एक भिकारी ब्राह्मन का वेश धानन करके और कवच और कुंडल मांग लिया उनसे तो अब फिर क्या फिर एक बार करण से जो चीज मांग ली वो करण दे देते थे करण ने हस्ते हस्ते अपना कवच और कुंड दे दिया और सबसे बड़ी बात यह है दोस्तों सूर्य भगवान ने भगवान सूर्य ने करण को बोला था कि इंद्र तुमारे पास आएंगे और तुमारे कवच और कुंडल के लिए मांगेगे तुमसे लेकिन करण को पता था उसके बावजूत करण ने यह दान कर दिया य करण की स्टोरी मैं समय समय पे उस पे सेपरेट लिच्छ बढ़ आता रहूँगा तो जब युद्ध शुरू हुआ युद्ध शुरू होने वाला था तो कुंती को लगा कि अब वक्त आ गया है कि करण को सच्चाई बता दी जाए देखिए करण का करण को ओफर दिया था भगवान कृष्ण ने भी करण को ओफर दिया था कि तुम जो है हमारे साथ लड़ो अचा उस स्टोरी पे भी हम बाद में आएंगे ठीक है ठीक है तो कुंती ने कुंती को डर था कि कहीं ऐसा ना हो कि देखे करण भी कुंती के बेटे और पांडव भी कुंती के बेटे तो डर ये था कि यहां पे करण जो है या तो पांडवों का वद कर देगा या पांडव करण का वद कर देगे तो दोनों में लॉस कुंती का ही होगा तो कुंती डर के मारे करण के पास पहुंचियो और बताई कि मैं तुम्हारी माह हूँ और ये बहुत ही एक हाट टचिंग बहुत ज़ादा तो उन्होंने पूरी स्टोरी बताई करण ने उनको साधर प्रणाम किया करण बहुत ज़ादा एमोशनल हो गये लेकिन करण ने ये बोला कि मैं कि आप चाहती तो उस टूर्णामेंट में भी ये बोल सकती थी कि मैं आपका बच्चा हूँ अगर आप ऐसा करती ही तो आज महा भारत होता ही नहीं या फिर अगर महा भारत होता भी तो हम ही जीतते लेकिन आपने ऐसा नहीं किया उस समय अगर आप उठ जाती हैं और बोल जो लॉयलिटी है वो दुर्योधन की तरफ होगी। हाला कि कर्ण ने कुंती से ये वादा किया कि मैं अर्जुन को छोड़के किसी भी पांडव को नहीं मारूँगा। ये मेरा आपसे वादा है। और मैं नाग अस्त्र भी एक ही बार अर्जुन के खिलाफ इस्तमाल लेकिन कर्ण ने ये बोला कुंती से कि आप जब तक आप जीवित हो। मतलब जब तक ये युद्ध चल रहा है और जब तक मैं जीवित हूँ तब तक आप पांडवों को ये सचाई मत बताईएगा क्योंकि अगर युदिष्टिर को ये बात पता चल जाती तो युदिष् कमांडर इनचीफ बनाए गए और उन्होंने कर्ण को युद्ध में आने से मना कर दिया और कर्ण को उन्होंने थोड़ा इंसल्ट भी किया ठीक है कर्ण भीश्म के खिलाफ खड़े हो गए और कर्ण को बहुती खराब एथोरिटी दी जा रही थी भीश्म ने बोला कि चलो कि अथोरिटी के अंदर नहीं लडूँगा तो दुर्योधन का मूट खराब हो गया लेकिन दुर्योधन को भी पता था कि भीश्म पितामा जिसकी साइड हो गए वो युद्ध जीट जाएगा तो यहाँ पे कर्ण का यही स्टायंड था कि भीश्म जब तक है तब तक मैं होंगो और शायद मेरी युद्ध में आने की जरूरत भी ना पड़े तो आपको पता ही है कि भीश्म ने बैंड बजा दी थी आधी से जाधा सेना को वो तो शिखंडी की वज़े से भीश्म ने हतियार डाल दिये थे फिर अर्जुन ने शैया पे भीश्म को लिटाया क्या वो एक अलग कानियों देखेंगें वो कभी तो उसके बाद कर्ण ने ये बोला कि ठीक है मैं तो भीश्म का जब मतलब भीश्म जब शैया पे लेटे हुए थे और जब द्रोणाचार जनरल बने तब कर्ण आते हैं बैटल फील में 11 दिन महा भारत 18 दिन तक चली थी 11 दिन क चक्रव्यू की रचनाकी जिसमें अभिमन्यू मारा गया बहुत बहुत ज़ादा दुख हुआ था अभिमन्यू को मारते हुए अर्जुन का बेटा था अभिमन्यू बहुत दुख हुआ था यहाँ पे कर्ण को अभिमन्यू को मारते हुए क्यों कि भाई उसी का ही तो दिन घटोतकच आते हैं घटोतकच जो भईया भीम के बच्चे थे भीम के बेटे आधे असुर आधे मानव ठीके तो इतनी जाधा ताकती घटोतकच जब फील्ड में आये तो कौरफ इधर तितर वितर हो गए बोला ये भईया कौन आ गया है और उसने बवाल मचाना शुरू कर दिया तब दुरियोधन ने करण से ये रिक्वेस्ट की कि सिच्वेशन को संभालो और तब जो शक्ती वेपन था शक्ती हतियार यूज करो हाला कि ये हतियार करण ने अर्जुन के लिए बचा के रखा था लेकिन घटोतकच पे इसको यूज करना पड़ा और घटोतकच मारा गया ऐसा था हाला कि आपको ये बता ये जो शक्ती हतियार था ये करण को इंद्र ने दिया था और इंद्र ने बोला थे या तुम एक ही बार यूज कर सकते हो इसके बाद तुमको ये इंद्र को लोटाना पड़ेगा तो करण ने ये हतियार को यूज कर लिया क्योंक अपना कवच और कुंडल दिया था अब करण के पास कोई डिवाइन वेपन नहीं था है ना जो अर्जुन के लिए क्यूंकि ये एक ऐसा वेपन था कि इससे अर्जुन खतम ही हो जाते पंदरवे दिन बैटल में क्या हुआ कि द्रोणाचार ने aciल से मा lighthouse को अशवृत्तामा मर गया अश्वृत्तामा था हा थी अब द्रोणाचार अपने बच्चेंश्वथामा बहुत प्यार करते थे क्योंकि द्रोणाचार ने भी पांडवों की बैंड बजा दी तो फाइनली इतने जादा वो परशान हो गए और एंड टाइम पे जो कृष्ण ने शंक बचाया वो सुन नहीं पाए खैर ये भी एक अलग कहानी है बहुत कानी मिक्स हो जाएंगी वेकार में confuse नहीं करते है लेकिन अश्वत्त थामा के मौत की कबर अश्वत्त थामा मारा नहीं तो अभी हो मर है लेकिन उसकी मौत की खबर सुनके यहां पे द्रोणाचार बहुत परशान हो गए और द्रोणाचार का अभी वद पंद्रवे दिन हुआ अब खाली कर्ण थे कर्ण और अर्जुन इस बीच दोस्तों कर्ण और भीम के बीच में भी बैटल होती है देखिए कर्ण और भीम के बीच में बैटल एक बार नहीं 7-8 बार हुई थी अब देखिए इसमें एक ही अध्याय दिखाया जाता है जिसमें भीम को कर्ण ने पराजित किया वैसे आपको बता दूं कि कभी भीम पराजित करते थे कर्ण को कभी कर्ण पराजित करते थे भीम को सत्रवे दिन तो भीम ने लगभग कर्ण को मारी दिया था तो ऐसा नहीं है ये ड्रौ पे था लेकिन एक ही, मूवी सीरियल में खाली एक ही दिखाया जाता है, कहन जब भीम को, वो एक ही बारे जब कहन, मतलब जब बुरी तरीके से कहन, कहन ने भीम को पराजित किया, अगर इन आल ओवर आप महाभारत देखें, तो कहन और भीम का मुकाबला ड्रॉ रहा था, ठीक है? ऐ भीम को भीम से जब लडाई कर रहे थे, तो भीम को कई बार मारने का मौका मिला? युदिष्जिर्त ने इतना जबाधा हारा हूवा मैसूस कर रहे थे, कहन ने बवाल मचा दिया था, तो युदिष्टिर्ग ने अरजुन को बोला कि अरजुन, तुम मार दिए कहन को, सीधा बोला अर्जुन युदिश्चिट को मारने चले गए कि ऐसा कैसे मुझे बोल सकते तो क्रिश्चन ने समझा है अर्जुन को किया रहे यह तुमारा भाई यह कहां मार रहे है उसे युदिश्चिट को भी मार सकते ते करिण लेकिन चारो पांड़ों को ना मारने का बादा किया थना कुंती से इसी लिए किसी को नहीं चुआ करिण ने सत्रवे दिन फाइनली आखरी दिन आखरी क्या मतलब सत्रवे ठारवा आखरी दिन था फाइनली बैटल बिगिंस और सबसे बड़ा महा संगराम अर्जुन और कर्ण के बीच शुरू होता है और ये दोस्तो महा भारत में इस फाइट को सबसे बड़ी माना गया है सबसे बड़ी परशुराम ने जो धनुष दिया था विजया और यहाँ पे अर्जुन के पास उनका गांडीव था शल्य जो था वो कर्ण के सार्थी थे और अर्जुन के सार्थी तो भगवान कृष्ण स्वयम थे शक्ती वैपन था नहीं लेकिन उसके बावजूद दोस्तों कर्ण ने बैंड बजा दी अर्जुन की बहुत तो बुरी तरीके से यहाँ पे हालात बिगड़ गए और एक बार तो अर्जुन लगभग लगभग निशाना एकदम सर पे था लेकिन उसी समय कृष्ण ने थोड़ा सा रत को बैलेंस किया वो उनके हिलमेट पे लगा वरना अर्जुन का सर धर से अलग हो जाता दोनों एक दूसरे को तीर बरसा रहे थे अर्जुन ने भी बहुत हानी पहुचाई ऐसा नहीं है कर्ण को अर्जुन ने भी बहुत ज़दा हानी पहुचाई है अर्जुन भी कर्ण के उपर भारी पढ़ रहे थे लेकिन दोस्तों कर्ण का अब देखे श्राप यहाँ पर याद क्या श्राप था श्राप यह था दोस्तों परशुर आम ने बोला था कि जब तुमको सबसे ज़ादा जरूरत पड़ेगी मेरी शिक्षा की उसी वक्त तु अलग हो गया अब कर्ण डाटल फील्ड पर अर्जुन को मारने पर फोकस करें कि बारबर रत का पईया निकाले वो इसी में लग गये अब दोस्तों भगवान कृष्ण को यह समझ में आ गया था कि कर्ण ऐसे बहुत मुश्किल ऐसे वद करना तो कर्ण का पईया रत का पई तो तुम मारोगे नहीं ताइम प्लीज अर्जुन ने अपना गांडी नीचे रख दिया भगवान कृष्ण ने बोला क्या कर रहे हो अर्जुन हे पार्त उठाओ गांडी मारो तो अर्जुन ने बोला यह गलत होगा क्या तक कुछ गलत नहीं है भूल गए भरी सभा में द हुआ क्या कि अर्जुन ने धनुषबान उठाया और करण पे चलाया करण का सरधर से अलग करण फाइनली स्वर्ग से धारे और करण का यहां पे अंत हुआ हालांकि इसका यह भी कारण है कि करण मंतर का उचारान कई बार उन्होंने करना शुरू किया लेकिन वो भूल रह कहिन की जब डेथ हुई तो कुंती ने पांडवों को बताया कि कहिन तु헝 सबसे बड़े भाई थे, पांडवों को बहुत बुरा लगा, युदिष्टिर तो दिमागी खराब हुगा युदिष्टिर का, बहुत दिमाग खराब हुआ, ऐसे क्रिष्ण को भी पताता न, तो क कृष्ण ने भी कर्ण को बोला था तुम पांडवों के साथ रड़ो तुम हमारे साथ आ जाओ कृष्ण ने यह offer दिया था कर्ण को कि तुम हमारे साथ आओ और तुम पांडवों की सेना का नेत्रत्व करो लेकिन कर्ण ने वो भी मना कर दिया कि मेरी लॉयलिटी दुरियोद्यन दोस्ती आकरी तक निभाई तो जब कर्ण मरे तो मौत के बाद कुंती को जब कुंती ने बताया तो युदिश्टिर का दिमाग खराब होगर युदिश्टिर ने बहुत उल्टा सीधा बोला यहां पे कुंती को उस सेंस में ने लेकिन बहुत बोला कि आपने बताया नहीं आप कौन होती है बाते चुपाने वाली बहुत दुखी थे हर कोई दुखी था कर्ण की मौत से अर्जुन को दुख था लेकिन वो दुख वैसा वाला था था थोड़ा सा उसको अच्छा भी लग रहा था कि चलो ठीक है यहां तक दोस्तों जब महावारत खत्म होई तो कृष्ण और अर्जुन का जो संबाद था बड़ा रोचक है अर्जुन कृष्ण से बोलते हैं कि तुम तो कहते थे कि करण बहुत महान है लेकिन देखा मैंने उसको मार दिया तो कृष्ण मुस्कुराए इस बात पर अर्जुन बार बार बोल देते हैं मैं ही महान मैं ही महान और यहां तक अर्जुन ने यह बोल दिया था कि जब मैं मारता था तो उसका रत जो है जब मैं धनु चलाता था तो रत दस कदम पीचे जाता था जब वो रत चलाता था तो मेरा दो कदम पीचे रत जा पीछे छोड़ देते हैं, पीछे कर देता है, तो सोचो वो कितना ज़ादा ताकतवर होगा, ठीक है, तो यह समझाया करण के बारे में, अब महाबारत खतम, करण का अंत, पांडवों ने लगवग 30 साल तक रूल किया, पांडवों को सत्ता मिली, और उसके बाद पांडव रूल की और परिक्षित के बाद ही कल्यूग का, कल्यूग की शुरुवात होती है, लेकिन करण एक बहुत बड़े एक्जामपल है, करण एक एक्जामपल सेट किया है, कि महानता ये होती है, और सबसे सेलिबरेटेड ट्रैजिक हीरो इनको बोला जाता है, ठीक है, पर्ब फिगर है अब देखे ये कहानी करिंग की थी मैं आपको समय समय पे चीजे बताता रहूँगा छोटी छोटी स्टोरीज लेके आता रहूँगा अगर आप और किसी के बारे में महाभारत के किसी और हीरो के बारे में जानना चाहते हैं तो मुझे जरूर बताए देज़ 13,000 सब्सक्राइबर यही जोइन करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करें थांक्यू सो मच